Hello everyone, welcome to Learner Bee. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम class8 Science की बुक का चैप्टर 15 Some Natural Phenomena देखने वाले हैं। तो देखिए, क्लास सेवेंथ में हम लोगों ने विंड्स के बारे में, स्टॉर्म्स और साइक्लोन्स के बारे में पढ़ा था। हम लोगों ने ये भी पढ़ा था कि साइक्लोन्स जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा डैमेज करते हैं ह्यूमन लाइफ को और प्रॉपर्टी को। हम लोगों ने पढ़ा था कि किस तरीके से हम लोग खुद को बचा सकते हैं साइक्लोन से कुछ हद तक। इस चैप्टर में हम लोग दो और डिस्ट्रक्टिव Natural Phenomenas के बारे में बात करेंगे। डिस्ट्रक्टिव Natural Phenomena मतलब जिनसे हमें काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुंचता है। ये है लाइटनिंग और अर्थक्वेक। तो बिजली गिर जाती है और जो भूकंप आता है उसके बारे में हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। हम लोग ये भी देखेंगे किस तरीके से जो डैमेज होता है, डिस्ट्रक्शन होता है, उसको कम किया जा सकता है। तो लाइटनिंग क्या होता है? आप लोगों ने स्पार्क्स देखे होंगे, जैसे कि जो इलेक्ट्रिक पोल होते हैं, खंभे होते हैं, उस पर कई बार स्पार्किंग हो रही होती है ना, जब वायर लूज़ हो जाते हैं तब होता है। This phenomena is quite common when wind is blowing and shaking the wires. तो ये फिनोमिना मतलब फायर, जो वायर्स हैं उसमें जो है चिटकारी जैसी आवाज़ आने लगती है, स्पार्क होते हैं। जब हवा चल रही होती है तो वायर जो है उसकी वजह से लूज़ हो जाते हैं। आप लोगों ने स्पा-, स्पार्क्स टाइप के देखे होंगे जब सॉकेट जो होते हैं वो लूज़ हो जाते हैं। Lightning is also an electric spark but on a huge scale. तो जो लाइटनिंग होती है, जो बिजली कड़कती है, वो भी एक स्पार्क ही होता है, बट एक काफ़ी बड़े स्केल पर वो हो रहा होता है। एंशिएंट टाइम में, पुराने समय में लोग अंडरस्टैंड नहीं कर पाते थे कि ये जो भाई बिजली चमक रही है, बिजली गिर रही है, ये सब क्या होता है, ये सब क्यों होता है। इसलिए वो लाइटनिंग से बहुत ज़्यादा डरते थे और कहते थे कि भाई ये तो रेथ ऑफ गॉड है, आ, मतलब भगवान जो है वो उनसे नाराज़ हैं, इस वजह से बिजली गिर रही है। Now of course we understand that lightning is caused by the accumulation of charges in the clouds. तो लाइटनिंग जो बिजली कड़कती है या जो बिजलियाँ गिरती हैं वो कैसे होती है? बहुत सारे जो चार्ज होते हैं, पॉजिटिव चार्ज, निगेटिव चार्ज, ये एक्यूमुलेट हो जाते हैं, इसकी वजह से बादलों में, अ, जो है कड़कन होती है और लाइटनिंग होती है। We need not be afraid of lightning. हमें लाइटनिंग से डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, but we have to take precautions to protect ourself from the deadly spark. हमें लाइटनिंग से डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, बट हम लोगों को प्रिकॉशंस ज़रूर लेने की ज़रूरत है ताकि हम, अ, हमें कोई इससे नुकसान ना पहुँचे। Spark that the Greeks knew about. तो स्पार्क जो ग्रीक्स को जिनके बारे में पता था। Ancient Greeks known, uh, knew as early as 600 BC that when amber, amber is a kind of resin, एक चीज़ होती है, was rubbed with fur, it attract light objects such as hair. तो, अ, एम्बर एक फर होता है, एक रेजिन होता है, अगर वो फर पे मतलब किसी कपड़े टाइप की चीज़ों पे उसको घिसा जाए तो कुछ चिड़चिड़ाहट टाइप की, लाइट टाइप की निकलती है। आप लोग जब सर्दियों में कपड़े उतारते हो, लाइट ऑफ होती है तो कुछ बिजली मतलब आपकी जो है ट्यूबलाइट वगैरह सब बंद है, अंधेरा है रूम में, आप अपना स्वेटर उतारोगे ना तो आपको भी कुछ चमचम होती हुई लाइट दिखेगी। You might have seen that when you take your woollen clothes या फिर पॉलिस्टर के क्लोथ्स, अ, उतारते हैं, your hair stands on them, आपके जो बाल हैं उन पर खड़े हो जाते हैं। If you take off these clothes in the dark, आप लोग देखेंगे साउंड भी आती है और स्पार्क भी आपको दिखता है। 1952 में बेंजामिन फ्रैंकलिन एक अमेरिकन साइंटिस्ट थे, उन्होंने शो किया कि lightning and the spark from your cloth are essentially the same phenomena. Lightning जो कि बिजली कड़क रही है या फिर बिजली हम लोग को दिखती है आसमान में और जो हमारे कपड़ों में से स्पार्क निकल रहा है, ये बिल्कुल एक ही phenomenon है। उसके बाद भी लगभग 2000 ईयर्स लग गए ये रियलाइज़ हम लोग को करने में कि ये सब चीज़ें किस तरीके से हो रही हैं। तो बूजू सोचता है wonder why they took so many years, ये सिमिलैरिटी उनको समझने में इतने साल क्यों लग गए। Scientific discoveries are result of hard work of many people, it can sometimes take a long time. तो कई बार क्या होता है, जो साइंटिफिक डिस्कवरीज होती हैं इनको करने में, इन चीज़ों को समझने में बहुत वक्त लग जाता है। We shall now study some properties of electric charge. We shall also see how they are related to lightning in the sky. तो हम कुछ एक्टिविटी समझेंगे, कुछ चीज़ें देखेंगे और ये भी देखने की कोशिश करेंगे कि जो हम लोग देख रहे हैं ये आसमान में जो बिजली कड़क रही है उससे कैसे सेम है या फिर है ना। Let us perform some activities to understand the nature of electric charges. Electric charge का जो नेचर होता है ना, किस तरीके से वो वर्क करता है, उसके लिए हम कुछ एक्टिविटी देखेंगे। But recall first what you might have played as a game. When you rub a plastic scale on your dry hair, the scale attract very small pieces of paper. आप लोग करके देखिएगा, स्केल जो होता है जिससे हम लोग लाइन खींचते हैं, अगर आपके बालों में ऑयल नहीं है, आपने बाल धोए हैं, अपने बालों पे घिसिए उस स्केल को और छोटे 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 कागज़ के टुकड़ों को वो स्केल फिर अट्रैक्ट करने लगता है। चार्जिंग बाय रबिंग। तो take a used ball pen refill and rub it vigorously with a piece of polythene, bring it close to small piece of paper. तो मतलब आप एक पेन लीजिए, उसको पॉलीथीन पर रगड़िए और पेपर के पास लेकर के आइए। Take care not to touch the rubbed end of the refill with your hand और द मेटेलिक ऑब्जेक्ट। अपने हाथ से जिस एंड, जिस पार्ट को आपने मतलब घिसा है पेन के रिफिल के, उसको आप अपने हाथ से या फिर मेटल के ऑब्जेक्ट से मत छुइए और ये एक्टिविटी को रिपीट, रिपीट करिए बहुत सारी चीज़ों से। मस्टर्ड के सीड्स आप लोग उठाएँ करके देखेंगे तो घिसने से ना, मतलब आप पॉलीथीन पर एक जब पेन की रिफिल को घिसते हैं तो एक चार्ज वो जनरेट होता है और वो चीज़ों को अट्रैक्ट कर सकता है। When a plastic refill is rubbed with polythene, it acquires a small electric charge. Similarly, when the plastic comb is rubbed with dry hair, it acquires a small charge. These objects are called charged object. तो चार्ज्ड ऑब्जेक्ट्स कौन से ऑब्जेक्ट होते हैं? जिनमें चार्ज होता है, मतलब किसी चीज़ पे घिसने की वजह से कुछ ऑब्जेक्ट चार्ज हो जाते हैं। In the process of charging the refill and the plastic comb, polythene and the hair also get charged. जब हम लोग अपने सूखे बालों को काट रहे होते हैं, कोम्बिंग कर रहे होते हैं, तो वो चार्ज उनमें डेवलप हो जाता है। Let's try to charge some other object that are familiar to you. कुछ और ऑब्जेक्ट्स को भी हम लोग चार्ज करने की कोशिश करते हैं, जैसे कि रिफिल और पॉलीथीन और क्लोथ बैग है ना, और इसके अलावा बलून को, बलून ऑब्जेक्ट रब्ड, जिस पे आप लोग रब करते हैं, किससे रब कर सकते हैं? ड्राई हेयर, अपने सर पे आप बलून रब करेंगे तो भी वो चार्ज हो जाएगा। इरेजर को आप लोग अगर वूल पे रब करेंगे तो चार्ज मतलब हो जाएगा इस तरीके से। They Types of charges and their interaction. एक सेकेंड, यहाँ पे ना ये चार्ज नहीं होगा। Types of charges and their interaction, अलग अलग टाइप के चार्जेस और उनके क्या क्या इंटरेक्शंस होते हैं वो देखने हैं। We will select some object from table 15.1। 15.1 वाली जो टेबल थी इससे कुछ ऑब्जेक्ट हम लोग सेलेक्ट करेंगे नेक्स्ट एक्टिविटी के लिए। इन्फ्लेट टू बलून, इन्फ्लेट का मतलब होता है आप दो बलून फुलाइए। Hang them in such a way that they do not touch each other. तो इस तरीके से आप लोग उन बलून्स को टांग दीजिए कि वो एक दूसरे को टच ना करें। Rub both the balloons with the woollen cloth and release them. इस तरीके से आप लोगों ने इसको टांगा है कि टच नहीं करें एक दूसरे को। फिर दोनों के दोनों बलून्स को आप लोग क्या करिए, उनके कपड़े से रब कर दीजिए और ऑब्जर्व करिए कि क्या हो रहा है। देखिए किस तरीके से मूव करने लगे हैं। Now let us repeat this activity with the pen refill. Pen की रिफिल से भी, पेन की रिफिल दोनों रगड़िए, दो अलग अलग रिफिल रखिए और उनको वूलन क्लोथ से रगड़िए। क्या होगा, प्लेस के, और उनको ग्लास के टम्बलर में, मतलब इस तरीके से कांच के ग्लास में रख दीजिए। Rub the other refill also with polythene. तो पॉलीथीन से जो है एक रिफिल को रब करिए और दूसरी को भी रब करिए। Bring it close to the charge refill, ठीक है, दोनों रिफिल को पास ले आइए जो कि आप लोगों ने रब की हुई हैं। Be careful not to touch the charge end with your hand. तो जो पार्ट चार्ज हुआ है उसको हाथ से मत करो, करंट टाइप का लग सकता है। Is there any effect on the refill in the tumbler? Tumbler पे जो रिफिल है उस पर क्या कोई इफेक्ट पड़ेगा? तो यस पड़ता है। Do the two attract each other और रिपेल ईच अदर, क्या एक दूसरे के पास आ सकती हैं? कोई भी पॉसिबिलिटी है, पास भी आ सकती हैं और हो सकता है एक दूसरे से दूर भी चली जाए। इस एक्टिविटी में हम लोगों ने दो ऑब्जेक्ट्स को क्लोज लेकर के आए हैं, तो सेम चार्ज दोनों में जनरेट हुआ है। जब भी सिमिलर चार्जेस होते हैं, जैसे कि पॉजिटिव और पॉजिटिव चार्ज अगर दोनों में जनरेट हुआ है तो ये एक दूसरे से दूर चले जाएँगे। Same charges repel each other, ठीक है। When object, what happens if the charged object made of different material are brought close to each other. अगर देखो, अगर एक बलून है और एक ये है रिफिल है, तो ये दोनों एक दूसरे के पास आएँगे, ठीक है। तो डिफरेंट चार्जेस जो हैं एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं और सेम चार्जेस एक दूसरे को रिपेल करते हैं, एक दूसरे को दूर करते हैं। तो unlike charges attract each other, मतलब पॉजिटिव चार्ज और निगेटिव चार्ज अगर होगा तो वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करेगा, ठीक है। और पॉजिटिव और पॉजिटिव चार्ज जो होगा वो एक दूसरे से दूर जाएगा। इसी तरीके से निगेटिव निगेटिव चार्ज भी एक दूसरे से दूर जाएँगे। तो समराइज़ करना ऑब्जर्वेशन को, charge balloon repel a charge balloon. तो जो दो चार्ज बलून होते हैं ना वो एक दूसरे को रिपेल करते हैं, ठीक है। और बट चार्ज बलून जो है वो रिफिल को अट्रैक्ट करेगा, चार्ज रिफिल दूसरी रिफिल को जो है वो रिपेल करेगी। रिपेल करने का मतलब होता है दूर करना, अट्रैक्ट करने का मतलब होता है दोनों पास आते हैं। Does it indicate that the charge on the balloon is of different kind? हाँ ठीक है, अगर बलून है और एक रिफिल है और ये दोनों एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रहे हैं, एक दूसरे के पास आ रहे हैं, इसका मतलब है कि दोनों में अलग अलग टाइप के चार्जेस अवेलेबल हैं।
इससे हमें पता लग जाता है। तो सेम काइंड ऑफ चार्ज जो होते हैं वो एक दूसरे को रिपेल करते हैं, सॉरी हाँ, सेम काइंड के चार्ज एक दूसरे को रिपेल करते हैं और जो डिफरेंट काइंड के चार्ज होते हैं वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं। It is a convention to call the charge acquired by glass rod when it is rubbed with silk is positive. तो एक कन्वेंशन हम लोगों ने बना ली है कि जो ग्लास की रॉड है अगर हम लोग उसको सिल्क से घिसेंगे, मतलब एक ग्लास रॉड है और ये सिल्क का कपड़ा है, ग्लास की रॉड को अगर हम लोग सिल्क के कपड़े पे घिसेंगे तो हम लोग कहेंगे कि भाई इस ग्लास की रॉड ने तो पॉजिटिव चार्ज को एक्वायर कर लिया है। तो ग्लास की रॉड का चार्ज हम लोग कौन सा मानते हैं कि भाई इस ग्लास की रॉड ने जो है वो पॉजिटिव चार्ज एक्वायर कर लिया है। The other kind of charge जो है दूसरे तरीके का चार्ज निगेटिव होता है। It is observe then when a charge, ऐसा ऑब्जर्व किया गया है कि charge glass rod is brought near a charge plastic straw rubbed with polythene, there attraction, there is attraction between the two. तो हम लोगों ने ये नोटिस किया है कि जो चार्ज ग्लास रॉड होती है उसको जब हम लोग प्लास्टिक के स्ट्रॉ के पास लेकर के आते हैं जो कि हमने पॉलीथीन से रब किया था, वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं। तो इसका मतलब दोनों में सिमिलर चार्जेस नहीं है, अलग अलग चार्जेस है, क्योंकि ऑपोजिट चार्जेस या फिर different charges attract each other और similar charges repel each other. ठीक है, तो इसका मतलब है अगर हम लोग ये माने कि जो सिल्क के कपड़े पे हम लोगों ने रॉड घिसी थी तो उसमें पॉजिटिव चार्ज आ गया था और प्लास्टिक पे हम लोगों ने जो रिफिल घिसी थी उसमें निगेटिव चार्ज होगा, क्योंकि तभी एक दूसरे को अट्रैक्ट कर पाएँगे। तो electric charges generated by rubbing are static. तो इलेक्ट्रिक चार्ज जो हम लोग रब करके लाते हैं, यानी कि रबिंग करने के बाद हम लोग जो इलेक्ट्रिक चार्ज जनरेट करते हैं उस तरीके के इलेक्ट्रिक चार्ज को हम लोग कहते हैं कि जो इलेक्ट्रिक चार्ज है ये एक स्टैटिक चार्ज है। They do not move by themselves, वो जो चार्जेस होते हैं ना वो खुद से मूव नहीं करते। When charges move they constitute an electric current. जब अलग अलग चार्जेस जो है ना वो मूव करते हैं तो क्या बनता है, चार्जेस जब मूव करते हैं तो इलेक्ट्रिक करंट जनरेट होता है। You have been reading about electric current since six class से आप पढ़ रहे हो इलेक्ट्रिक करंट के बारे में। The current in a circuit which makes a bulb glow. तो सर्किट में अगर करंट जा रहा है और उससे जो है बल्ब जल जा रहा है, और the current that makes a wire hot, और करंट जो है heating current, heating, heating effect of electric current होता है। अगर करंट पास हो रहा है और वो वायर जल जा रहा है तो हम लोग समझ में आ रहा है कि भाई करंट जो है वो फ्लो कर रहा है। तो भाई चार्ज जो है वो मोशन जब करते हैं तो उससे क्या होता है, इलेक्ट्रिक करंट प्रोड्यूस होता है। अब ये जो है ना आगे का जो चैप्टर है ये हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। Thank you.
Hello everyone, welcome to Learner Bee. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम देखेंगे class8 Science की बुक का चैप्टर 15 Some Natural Phenomena का पार्ट 2। इससे पहले हम लोग काफ़ी कुछ कवर इसका कर चुके हैं, आप लोग सर्च कर सकते हैं और लिंक मैं दे दूँगी डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में पिन भी कर दूँगी। तो यहाँ से हम लोग टॉपिक स्टार्ट करते हैं ट्रांसफ़र ऑफ चार्ज का, कि चार्जेस जो हैं वेरियस चार्जेस होते हैं, जैसे कि पॉजिटिव चार्ज, नेगेटिव चार्ज, वो किस तरीके से एक जगह से दूसरी, दूसरी जगह ट्रांसफ़र होते हैं। तो एक्टिविटी
15.4 देखते हैं। Take a empty jam bottle, तो जैम की बॉटल होती है, ठीक है, उस जैम की बॉटल को आप लोगों को खाली हो गई है वो, तो उसको लेना है। Take a piece of cardboard slightly bigger in size than the mouth of the bottle. तो एक कार्डबोर्ड यानी कि गत्ता लेना है, इतना होना चाहिए कि इस बॉटल से थोड़ा सा जो है ना उसका जो गत्ता है वो इस बॉटल के मुंह से थोड़ा सा बड़ा होना चाहिए। Pierce a hole in it, pierce का मतलब होता है एक छेद करना है आपको इस कार्डबोर्ड में। So that a metal paper clip can be inserted, मतलब आप लोगों को एक इस पर ढक्कन लगाना है और एक यहाँ पे क्या करना है, होल करना है और एक मेटल की क्लिप यानी कि जो चिमटे होते हैं ना, जैसे हम लोग, अ, कह सकते हैं आप लोग उस पर लगाते हैं कपड़ों पे सुखाने के टाइम पे, वो लगानी है। Open out the paper clip as shown in figure 15.4। तो देखो मेटल ये जार है एक, और फिर इसके अंदर आपने कार्डबोर्ड लिया है, एक यहाँ पे पतला सा छेद करके आपने धागे से जो है मेटल की क्लिप को इसमें डाल दिया है। अब cut two strips of aluminium foil, aluminium foil होती है जो पेपर, अ, खाने में पैक करते हैं, अबाउट फोर इंटू वन सेंटीमीटर की, ठीक है, ऐसे करके लेंथ इसकी 4 सेंटीमीटर रख लेना और ब्रेथ जो है 1 सेंटीमीटर, फोर इंटू वन की आप लोगों को क्या करनी है, स्ट्रिप कट करनी है। Hang them on the paper clip as shown. तो ये देखो पेपर क्लिप में के साथ जैसे आप लोगों को क्या करना है, उसको हैंग कर देना है, लटका देना है। Insert the paper clip in the cardboard, ठीक है, कार्डबोर्ड में आप लोगों को फिर डाल देना है, so that it is perpendicular to it. इस तरीके से आप लोगों को मतलब आप लोगों ने क्लिप वगैरह डाल दी है, ठीक है। अब क्या करना है, charge a refill and touch it. Refill को आप लोग चार्ज करिए, जैसे कि ये रिफिल है, इसको चार्ज करके मतलब किसी चीज़ पे घिस के और इस पर आपको टच करना है with the end of the paper clip. ये देखो पेपर क्लिप थी, इसके एंड से आप लोगों को जो आपने रिफिल चार्ज करी है मतलब घिसने के बाद टच करना है। Observe what happen, is there any effect on the foil strip. तो जो फॉइल की स्ट्रिप ये जो नीचे पड़ी हुई है ना, ये ऊपर उड़ के आने लगेगी। Now touch the other charge bodies with the help of paper clip. Do foil strip behave in the same way in all cases? Her case में जो है फॉइल सेम तरीके से एक्ट नहीं करेगी, क्योंकि जो फॉइल है उसका चार्ज हो सकता है अलग हो और जो हम कर रहे हैं जिससे उठाने की उसको कोशिश हिलाने की वो अलग होगा, तो, तो मतलब दोनों के चार्जेस अगर डिफरेंट होंगे तो, तो वो हिल जाएगी, बट अगर चार्जेस सेम होंगे तो हो सकता है कि वो ना हिले, है ना। तो aluminium foil strip receive the same charge from the charge refill through the paper clip. Remember that metal are good conductor of electricity, ठीक है। The strip carrying similar charge repel each other. जो स्ट्रिप होंगी सेम चार्ज वाली वो तो एक दूसरे को रिपेल करेंगी, एक दूसरे से दूर जाएंगी, and they become wide open, मतलब एक दूसरे से दूर जाएंगी, अगर सेम चार्ज होगा तो एक दूसरे से ऐसे करके दूर चली जाएंगी। Such a device can be use to test whether an object is carrying charge और not. This device is known as electroscope. तो मतलब जो डिवाइस ये चेक करने के काम आए कि भाई चार्ज है या नहीं है, उसको इलेक्ट्रोस्कोप कहेंगे। बेसिकली अगर आपको एक्टिविटी समझ नहीं आई तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आप लोगों को यहाँ पे ये समझना है कि जो सिमिलर चार्ज होते हैं वो एक दूसरे को क्या करते हैं, एक दूसरे को से दूर जाते हैं, रिपेल करते हैं, और जो ऑपोजिट चार्ज होते हैं वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं।
ठीक है। और जिस चीज़ से हम लोग ये डिटेक्ट कर सकते हैं कि किसी चीज़ में चार्ज है या नहीं है, उसको हम लोग इलेक्ट्रोस्कोप कहते हैं। Thus we find that electrical charge can be transferred from a charge body to another through a metal conductor. तो एक चार्ज बॉडी से दूसरी चार्ज बॉडी में हम लोग इलेक्ट्रिक चार्ज को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। दिस इज़ इम्पॉर्टेंट कि आप अगर आप लोगों से पूछा जाए क्वेश्चन कि क्या एक चार्ज बॉडी से दूसरी चार्ज बॉडी में एक चार्ज बॉडी है और दूसरी बॉडी अनचार्ज्ड है, तो क्या इस चार्ज बॉडी से इसमें चार्ज को ट्रांसफ़र किया जा सकता है? तो हाँ, यस है इसका आंसर, चार्ज को ट्रांसफ़र किया जा सकता है एक से दूसरी बॉडी में। Touch the end of paper clip gently with the hand and you will find a charge in the foil strips. ठीक है, तो आप लोगों ने चार्ज ट्रांसफ़र कर दिया। कैसे किया? आपने जो चार्ज रिफिल थी ना, इससे इन फॉइल स्ट्रिप्स में चार्ज को ट्रांसफ़र कर दिया है। They come back to original state. ठीक है, तो मतलब आप चार्ज डाल भी सकते हैं और वापस भी ले सकते हैं। और ये जो टच करना और हटाना, ये वाले एक्टिविटी आप लोग कंटिन्यू करते रहेंगे तो वो फॉइल हिलती रहेगी। Every time you will found that foil strip collapse as soon as you touch the paper clip with hand. तो फॉइल एक दूसरे से जुड़ जाएंगी जैसे ही आप लोग पेपर क्लिप, मतलब उसको टच करोगे। और why does it happen? The reason is that foil strip lose charge to the earth through your body. Foil strip का चार्ज जो है लूज हो जाता है आपकी बॉडी से अर्थ की तरफ को। We say that the foil strips are discharge. तो देखो यहाँ पे समझने वाली बात यह है कि फॉइल स्ट्रिप डिस्चार्ज कब होंगी? जब उसमें से चार्ज निकल जाएगा। ठीक है, तो और अगर वो जो चार्ज है, चार्ज्ड बॉडी थी, ठीक है, उसका चार्ज उस बॉडी में से निकल करके अर्थ की तरफ को जा रहा है, तो इस प्रोसेस को हम लोग कहते हैं earthing. The process of transferring a charge from a charge object to the earth is called earthing. This is important कि भाई एक चार्ज बॉडी से जो चार्ज है वो हम अर्थ की तरफ को भेज रहे हैं, इस प्रोसेस को हम लोग अर्थिंग कहते हैं। चार्ज होने का मतलब होता है किसी बॉडी, आपने अपना फ़ोन चार्ज कर लिया, इसका मतलब क्या है, उसकी बैटरी में अब इलेक्ट्रॉन्स मूव नहीं कर रहे थे, आपने उसके इलेक्ट्रॉन्स मूव करवा दिए तो वो चार्ज हो गया, डिस्चार्ज हो गया, मतलब अब उस बॉडी में चार्ज नहीं बचा है। Earthing is provided in buildings to protect us from electric shock due to any leakage of electric current. तो अर्थिंग हम लोगों की बिल्डिंग्स में प्रोवाइड की जाती है। कई बार क्या होता है ना, इलेक्ट्रिक करंट मतलब वो होता है ना कि शॉक वगैरह लग जाते हैं, कुछ गड़बड़ी हो जाती है, तो हमें शॉक बेसिकली ना लगे इसके लिए अर्थिंग प्रोवाइड की जाती है। स्टोरी ऑफ लाइटनिंग, लाइटनिंग की कहानी। It is possible to explain lightning in term of charges produced by rubbing. तो जो हम रब करते हैं उसकी हेल्प से ही हम लोग किस तरीके से इलेक्ट्रिसिटी चार्ज मतलब इलेक्ट्रिकल चार्ज प्रोड्यूस होता है क्लाउड्स में, उसको हम लोग क्या कर सकते हैं, डिटेक्ट कर सकते हैं या फिर समझाने की कोशिश कर सकते हैं। हम लोगों ने क्लास सेवेंथ में पढ़ा था that during the development of thunderstorm the air current move upward while the water droplets move downward. तो जब थंडरस्टॉर्म आता है, जब तूफान आता है, तब क्या होता है कि हवा जो है वो तो ऊपर की तरफ जा रही होती है और जो वाटर ड्रॉपलेट है, जो पानी की बूंदें हैं, वो नीचे की तरफ आ रही होती हैं। These vigorous movements cause separation of charges. तो एक चीज़ ऊपर जा रही है और एक चीज़ नीचे आ रही है, तो इसकी वजह से सेपरेशन ऑफ चार्जेस हो जाता है, चार्जेस अलग अलग हो जाते हैं by a process not yet completely understood. अभी तक किसी को भी, साइंटिफिक कम्युनिटी को भी ये प्रोसेस कैसे होता है अच्छे से कम्प्लीटली समझ में नहीं आया, तो ये बात याद रखना, ठीक है। The positive charge collect near the upper edge of the cloud. तो जो वो होते हैं ना हमारे बादल, उसमें ऊपर की तरफ क्या होता है, पॉजिटिव चार्ज कलेक्ट हो जाता है और नीचे की तरफ क्या होता है, निगेटिव चार्ज कलेक्ट हो जाता है। आप ये, ये डायग्राम याद कर लो कि ऊपर की तरफ सारे के सारे पॉजिटिव चार्ज आ गए और नीचे की तरफ सारे के सारे निगेटिव चार्ज आ गए हैं। ठीक है, ये चीज़ याद रखो। There is accumulation of positive charge near the ground also. Positive charge का जो एक्यूमुलेशन होता है वो ज़मीन के पास, ग्राउंड के पास भी क्या होता है, पॉजिटिव चार्ज, ऊपर पॉजिटिव चार्ज, फिर नीचे पॉजिटिव, फिर नीचे निगेटिव चार्ज, फिर और नीचे ग्राउंड के पास, ज़मीन के पास फिर से पॉजिटिव चार्ज। ये डायग्राम इंपॉर्टेंट है, ठीक है, उससे आप लोग एक्सप्लेनेशन लिख सकते हो, लाइटनिंग की कहानी लिख सकते हो। When the magnitude of accumulated charges become very large, the air is normally poor conductor of electricity, is not able to resist their flow. मतलब यह मैग्नीट्यूड बहुत ज़्यादा हो जाता है का मतलब है कि बहुत सारे पॉजिटिव चार्ज अगर आ जाते हैं, अब एयर जो है वो थोड़ी पुअर कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी की, ज़्यादा अच्छी कंडक्टर नहीं है इलेक्ट्रिसिटी की एयर, तो वो ज़्यादा ना क्या करती है, मतलब संभाल नहीं पाती है और उनके फ्लो को बहने से रोक भी नहीं पाती है। तो एयर जो है व्हेन मैग्नीट्यूड मतलब बहुत सारे पॉजिटिव चार्जेस आ जाते हैं तो एयर जो कि पुअर कंडक्टर इलेक्ट्रिसिटी का वो रेजिस्ट नहीं कर पाती, इनके इन चार्जेस को आगे फ्लो करने से रोक नहीं पाती है। Negative and positive charge meet, negative charge और पॉजिटिव चार्ज मिलते हैं, producing streak of bright light and sound. Bright light, sound, lightning क्यों होती है कि जो ऊपर पॉजिटिव चार्ज होते हैं एक तरफ और एक तरफ जो निगेटिव चार्ज होते हैं वो क्या होते हैं, जब मिल जाते हैं, जब ये मिलते हैं ना पॉजिटिव और निगेटिव चार्ज, उसकी वजह से ही लाइटनिंग होती है। सिंपल भाषा में अगर हम बोलें तो निगेटिव चार्ज और पॉजिटिव चार्ज के मिलने की वजह से लाइटनिंग प्रोड्यूस होती है। We see streaks as light, the process is known as electrical discharge. तो इलेक्ट्रिकल डिस्चार्ज हो रहा होता है। The process of electric discharge can occur between two or more clouds और between clouds and the earth. तो दो या दो से ज़्यादा क्लाउड्स के बीच में भी इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज हो सकता है या फिर क्लाउड्स और अर्थ के बीच में भी। क्यों? क्योंकि देखो ये दो, एक ये क्लाउड है और ये क्लाउड है, इसमें सारे के सारे क्या थे, पॉजिटिव चार्ज थे, और ये पॉजिटिव चार्ज धीरे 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 क्या हो रहे हैं, एकदम से बढ़ते जा रहे हैं, इसमें सारे के सारे निगेटिव चार्ज बढ़ते जा रहे हैं, तो हवा की वजह से ये एक दूसरे से टकरा जाएँगे और ये ज़मीन है तो ज़मीन पे सारे के सारे पॉजिटिव चार्ज हैं, ये टकरा जाएँगे तो लाइटनिंग लाइटनिंग होगी और ये वाला इससे टकरा जाएगा इससे तो फिर क्या होगी, लाइटनिंग लाइटनिंग होगी, मतलब बिजली कड़केगी। Today we do not get afraid by lightning like our ancestors did. हमारे जो पूर्वज थे ना वो लाइटनिंग से बहुत डरते थे। नाउ वी अंडरस्टैंड, क्योंकि इसका बेसिक फिनोमिना थोड़ा बहुत हमारी समझ में आ गया है, इसलिए हम इससे डरते नहीं हैं। साइंटिस्ट काफ़ी ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं कि लाइटनिंग का जो प्रोसेस है वो पूरी तरीके से हम लोग समझ पाएँ और किस तरीके से हम लोग और जाने मतलब जाने खोने से बचा सकते हैं, जो कि बिजली गिरने की वजह से जान चली जाती है, वो सब हम कैसे बचाएँ। तो लाइटनिंग सेफ्टी के बारे में कुछ प्रिकॉशंस है। ड्यूरिंग लाइटनिंग या फिर थंडर स्टॉर्म, जब बहुत ज़्यादा बादल गरज रहे हों या फिर बहुत ज़्यादा बिजली कड़क रही हो, hearing thunder is an alert to rush to safer place. आप आवाज़ सुने तो एक, एक बंद जगह जो मतलब घर हो, है ना, सेफ प्लेस पे चले जाओ। After hearing last thunder wait for some time before coming out of the safer place. After hearing the last thunder, जो लास्ट थंडर होता है उसको सुनने के बाद किसी सेफ़ जगह पर आप लोगों को पहुँच जाना चाहिए। सेफ़ प्लेस कैसे, कार में बैठ जाओ, बस में, या फिर विंडो, जहाँ पे विंडो वगैरह बंद कर लो, और डोर जो कि मतलब हैं व्हीकल्स के डोर बिल्कुल आप बंद कर लो। Dos and don'ts during a thunderstorm. जब थंडरस्टॉर्म होता है, जब बादल गरजते हैं तो हमें क्या करना चाहिए अगर हम बाहर हैं तो? तो open vehicles like motorcycle, tractor, construction machinery, open cars are not safe. तो जब थंडरिंग, थंडर हो रहा है, बादल गरज रहे हैं, तो जो ओपन व्हीकल्स हैं, खुले हुए व्हीकल्स हैं, वो बिल्कुल भी सेफ उस समय नहीं होते हैं। ओपन फील्ड या फिर ऊँचे पेड़, शेल्टर्स या फिर पार्क वगैरह, ये सब हमको नहीं बचा सकते हैं। हमें किसी ऐसी जगह पर होना चाहिए जो पूरी तरीके से कवर्ड हो खुद को, अगर हमें बिजली से बचाना है तो। और एक अम्ब्रेला भी बिल्कुल भी सेफ नहीं होता। दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि जब बिजली कड़क रही हो तो क्या आप लोगों को छाता लगाना चाहिए? नहीं लगाना चाहिए। क्यों? क्योंकि जो छाता होता है ना उसमें मेटल होती है, और मेटल क्या करती है, अट्रैक्ट करती है लाइट को, ठीक है। आ, तो if in a forest take shelter under a shorter tree. तो बहुत ही ऊँचा जो पेड़ होता है ना उस पर बिजली गिरने का ज़्यादा खतरा होता है एज़ कंपेयर टू एक छोटे पेड़ पर, ठीक है। तो कभी भी अगर जैसे कि बिजली कड़क रही हो, जंगल में हो, तो कभी भी ऊँचे पेड़ पर, ऊँचे पेड़ के नीचे शेल्टर मत लो, मतलब नहीं छुपो जा करके ऊँचे पेड़ पे, छोटे पेड़ पर जाकर छुपो। इफ़ कोई शेल्टर अवेलेबल ना हो, आप ऊपर फील्ड में हो, तो आप कोशिश करें कि आप पेड़ों से दूर रहें, क्योंकि पेड़ फिर गिर सकते हैं आपके ऊपर। स्टे अवे फ्रॉम पोल्स, खंभों से या फिर <clears throat> जो दूसरे मेटल के ऑब्जेक्ट हैं उनसे दूर रहें। Do not lie on the ground, ground पे कभी भी लेटे ना। Instead squat below the ground, इस तरीके से। सेफ पोजीशन ड्यूरिंग लाइटनिंग, ऐसे इस तरीके से आप लोग ग्राउंड पे बैठ सकते हैं। Place your head on your knees with your head between hands. This position will make you smallest target to be struck. आप बहुत ज़्यादा छोटे टारगेट हो जाएंगे, जितनी ज़्यादा आप ऊंचाई पे होंगे उतने ज़्यादा चांसेस होंगे कि बिजली आप पे गिर सकती है, फिर किसी पे भी गिर सकती है ऊंची चीज़ों पर। इस तरीके से नी डाउन करके आप बैठ जाएंगे तो बिजली गिरने का कम खतरा बनता है। फिर अगर घर के अंदर होते हैं, घर के अंदर अगर होते हैं तो फिर हम लोग को जो भी टीवी और जितनी भी मेटल की चीज़ें होती हैं उन सबको बंद कर देना चाहिए। Lightning can strike telephone cords, electric wires and metal piece. तो आप लोगों को याद रखना है कि जब भी थंडरस्टॉर्म हो रहा है तो जितनी भी बिजली की चीज़ें हैं घर में सारी की सारी बंद कर देनी चाहिए। It is safer to use mobile phones and cordless phones. तो मोबाइल फ़ोन्स वगैरह फिर भी सेफ़ है, इतना ज़्यादा नुकसानदेह नहीं है अगर बिजली मतलब बिजली वगैरह कड़क रही है, बट जिसमें भी कॉर्ड है, जिस भी चीज़ों में तार हैं, वो चीज़ों का इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए। तो आ, मतलब फिर भी फ़ोन, वायर्ड फ़ोन वगैरह है, उसका इस्तेमाल हमें नहीं करना चाहिए। Bathing should be avoided during thunderstorm to avoid contact with running water. तो बहते हुए पानी, क्योंकि पानी जो है वो कंडक्ट कर लेता है ईजीली इलेक्ट्रिसिटी, तो जब बिजली कड़क रही हो तो उस समय नहाना भी नहीं चाहिए। इलेक्ट्रिक अप्लायंस जैसे कि कंप्यूटर, टीवी, उसको अनप्लग कर देना चाहिए। Electric lines can remain open, they do not cause any harm. Light जो है वो जली रह सकती हैं, बट टीवी और बाकी इलेक्ट्रिकल अप्लायंस बंद कर देने चाहिए। लाइटनिंग कंडक्टर्स, लाइटनिंग कंडक्टर्स क्या होते हैं? देखो ये जैसे कि घर में होता है लाइटनिंग कंडक्टर, जैसे कि कॉपर प्लेट लगी हुई है ऊपर लाइटनिंग कंडक्टर है, क्या है देखो, lightning conductor is a device use to protect building from the effect of lightning. तो लाइटनिंग कंडक्टर्स घरों पे लगाए जाते हैं ताकि बिजली से घरों को बचाया जा सके। A metallic rod taller than the building is Is installed in the wall of the building during its construction. जब कंस्ट्रक्शन किया जाता है घर का तो मेटलिक रॉड जो है ऊपर की तरफ निकाल दी जाती है घर के, जब घर बन रहा होता है। One end of the rod is kept out in the air and the other is buried in the ground. तो एक जो पार्ट होता है इसका वो घर के बाहर ऐसे निकला होता है और एक जो है वो ज़मीन के अंदर इसका पार्ट दबा दिया जाता है कि अगर इस पर बिजली गिरती है तो वो ज़मीन में चली जाए। The rod provides easy route for the transfer of electric charge to the ground, ताकि अगर ऊपर से गिरी है तो सीधा सीधा ज़मीन के अंदर वो चली जाए। Metal columns used during construction, electrical wires and water pipes in the building are also protect us to an extent but do not touch them during a thunderstorm. तो जो इलेक्ट्रिकल वायर्स, वाटर पाइप्स वगैरह होते हैं वो भी हमें बचा देते हैं कई बार बिजली से, बट कभी भी इस तरीके के जो पाइप्स वगैरह हैं उनको कभी भी ना छुएं जब भी बिजली कड़क रही होती है। तो जो ये अर्थक्वेक वाला जो पार्ट है ना, अब लास्ट पार्ट अर्थक्वेक का होगा, वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कवर कर लेंगे। Thank you.
Hello everyone, welcome to Learner Bee. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम देखेंगे class8 Science की बुक का चैप्टर 15 Some Natural Phenomena का पार्ट 3। इससे पहले हम लोग काफ़ी सारा चैप्टर कवर ऑलरेडी कर चुके हैं। आप लोग कोई भी चीज़ सर्च करते हो तो उसके आगे आप लर्नर बी लिख देंगे तो हमारे बनाए हुए आप लोगों को सारे वीडियोस मिल जाएंगे। तो यहाँ तक ये सब हमने देख लिया था कि किस तरीके से लाइटनिंग कंडक्टर्स वगैरह का, लाइटनिंग का। अब हम लोग इसमें देखते हैं अर्थक्वेक्स की जो भूकंप होता है वो कैसे आता है और किस तरीके से हम लोग उससे बच सकते हैं। तो you have learned about thunderstorm and lightning. आपने थंडरस्टॉर्म के बारे में और लाइटनिंग के बारे में पढ़ लिया। क्लास सेवेंथ में आप लोगों ने साइक्लोन्स के बारे में भी पढ़ा था, है ना, थंडरस्टॉर्म लाइटनिंग के बारे में पढ़ लिया और साइक्लोन्स के बारे में पढ़ा था। These natural phenomena can cause large scale destruction of human life and property. तो जो natural phenomena होते हैं जैसे कि साइक्लोन हो गया, भूकंप आ गया, चक्रवात होता है साइक्लोन, भूकंप आ गया, बहुत ज़्यादा बारिश हो गई, बिजली गिर गई, इससे इंसान की ज़िंदगी का और इंसान मतलब सड़कें ख़राब हो जाती हैं, लोगों के घर ख़राब हो जाते हैं, बिल्डिंग्स ख़राब हो जाती है, है ना, तो बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाते हैं। Fortunately these phenomena can be predicted to some extent. Fortunately मतलब कि जो साइक्लोन हो गया, लाइटनिंग हो गई कि भाई चक्रवात आने वाला, ये सब हम प्रेडिक्ट कर सकते हैं, हमें पहले से पता लगता है। Weather department can warn about thunderstorm developing in some area. तो जो वेदर डिपार्टमेंट है वो थंडरस्टॉर्म की भाई का यहाँ पे तूफान आने वाला है, तेज़ बारिश होने वाली, ये सब हम लोग को जनरली वेदर डिपार्टमेंट बता देता है। If thunderstorm occur there is a there is always possibility of lightning and cyclones accompanying it. तो जब भी, जो बहुत ही भयंकर थंडरस्टॉर्म आता है, तूफान आता है, तो उसमें चक्रवात आने की संभावना या बिजली गिरने की संभावनाएं काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती हैं। So we get time to take measures to protect ourselves from the damage caused by these phenomena. तो ये जो फिनोमिना होता है लाइटनिंग, थंडरस्टॉर्म, है ना, साइक्लोन, इनसे खुद को हम बचाव करने के लिए हमारे पास टाइम होता है, बट जो अर्थक्वेक होते हैं इसकी हमें वार्निंग नहीं मिल पाती। Therefore how
There is however one natural phenomena which we are not able to predict accurately. It is an earthquake. तो एक्यूरेटली मतलब भूकंप कहाँ पर कब क्या आने वाला है ये हम बहुत ही अच्छे से प्रेडिक्ट अब भी तक भी नहीं कर पाए हैं। It can cause damage to human life and property on a huge scale. इस वजह से क्योंकि हमें पता नहीं लग पाता है कि कहाँ पे आने वाला है, तो इससे बहुत ज़्यादा मौतें भी होती हैं और प्रॉपर्टी का भी बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। Major earthquake occur in India in 2005 in Uri and Tangdhar towns of North Kashmir. तो कश्मीर के में 2005 में उरी में, जहाँ पे उरी अटैक्स भी हुए थे 2016-17 के टाइम पर, आ, उसमें वहीं पर कश्मीर में बहुत भयंकर भूकंप भी आया था। Before that major earthquake occurred on 26 January 2001 in Bhuj district of Gujarat. इस पे मूवी भी बन रही है, भुज का, भुज जो डिस्ट्रिक्ट है गुजरात की, उस पर भुज से भूकंप से रिलेटेड मूवी नहीं बन रही है, बट हाँ भुज के एरिया से रिलेटेड मूवी बन रही है। तो fifty ask your parents the huge damage of life या प्रॉपर्टी का, मतलब अगर किसी के एरिया में हुआ हो तो आप लोग पूछ सकते हैं अपने बड़े लोगों से, या मैगजीन में उस समय की फ़ोटोज़ या फिर न्यूज़पेपर्स में देख सकते हैं। तो ये अर्थक्वेक होता क्या है, what happens when it occurs, earthquake क्या होता है और जब अर्थक्वेक या भूकंप आता है तब क्या होता है, how can we do to minimise its effect, what can we do, हम लोग क्या कर सकते हैं कि भाई भूकंप का जो असर है वो कम से कम पड़े। These are some of the questions which we shall discuss. ये कुछ क्वेश्चंस हैं जो हम अब इस चैप्टर में आगे देखने वाले हैं कि भाई अर्थक्वेक क्या होता है, किस तरीके से हम लोग क्या क्या मेजर्स ले सकते हैं कि अर्थक्वेक का असर कम पड़े। Earthquake is a sudden shaking और trembling of earth which last for a very short time. मतलब बहुत ही थोड़े से समय के लिए रहता है, बट इतनी भयंकर तरीके से कई बार आ जाता है कि कुछ सेकंड्स में ही तबाही मचा देता है। It is caused by a disturbance deep. और होता कैसे है, अर्थ में अंदर डिस्टर्बेंस होती है। हमारे अर्थ की क्रस्ट मेंटल कोर तीन लेयर्स होते हैं, उसकी क्रस्ट वाले पार्ट में भूकंप जनरेट होता है और ऊपर की तरफ सरफेस पर आता है और बहुत तबाही मचा देता है। Earthquake occur all time all over the earth. तो अर्थक्वेक तो हर समय ही आते रहते हैं, बट क्या होता है कि बहुत ही स्मॉल मैग्नीट्यूड के होते हैं। कई बार तो अर्थक्वेक ऐसे आता है कि हम लोगों को पता ही नहीं लगता, बट कुछ बहुत ज़्यादा लार्ज मैग्नीट्यूड के होते हैं जो काफ़ी तबाही मचा देते हैं। They are not even notice, कई बार तो अर्थक्वेक नोटिस भी नहीं करते हैं हम लोग। Major earthquakes are much less frequent, जो बड़े अर्थक्वेक होते हैं तो मतलब वो थोड़े कम ही आते हैं, अच्छी बात है। They can cause immense damage to building, bridge, है ना, लोगों को, ब्रिजेस को, डैम्स को बहुत नुकसान पहुंचा देते हैं जो बहुत बड़े अर्थक्वेक आते हैं। There can be a great loss to life and property. Earthquake can cause floods, landslide and tsunami. तो अर्थक्वेक की वजह से सुनामी भी आ सकती है, क्योंकि अगर समुद्र के नीचे अर्थक्वेक आया तो वो जो वेव्स होती हैं उसमें वो उसको बहुत ज़्यादा ऊपर उठा देता है, उसकी वजह से सुनामी आ सकती है। और डैम्स वगैरह में अर्थक्वेक की वजह से वो डैम टूट जाते हैं तो उससे बाढ़ भी आ सकती है, लैंडस्लाइड आ सकती है, जैसे कि पहाड़ी इलाकों में अगर अर्थक्वेक आता है तो पहाड़ खिसक जाते हैं या फिर है ना चट्टानें खिसक जाती हैं, तो उसकी वजह से लैंडस्लाइड, भूस्खलन भी हो सकता है। मेजर सुनामी आई थी इंडियन ओशन में जो 2004 में, वो मतलब काफ़ी ज़्यादा लॉसेस करके गई थी और वो भी अर्थक्वेक जो ओशन में आया था उसकी वजह से ही आई थी।
एक्टिविटी 15.6 में मैप में आउटलाइन आप लोग को करना है कि जो ईस्टर्न कोस्ट है अंडमान एंड निकोबार, अंडमान एंड निकोबार वाले रीजन में बहुत ही भयंकर सुनामी आई थी। ये जो एट्थ की आप लोग की, हाँ एट्थ क्लास की ही इंग्लिश में चैप्टर भी है द सुनामी करके, चैप्टर थ्री है ना इंग्लिश का, उसमें बताया गया है इसके बारे में, तो वो आप लोगों को मैप में शो करना है। What causes an earthquake? अब अर्थक्वेक आते ही क्यों हैं? तो ये जो भूजो है ये कह रहा है my grandmother told me that earth is balanced on the horn of a bull and when the bull shift it to the horn. तो मतलब <laughs> कई बार बड़े लोग कहते हैं ना कि जो अर्थ है वो एक जो बुल है बैल के सींग पे टिकी हुई है, वो हिलता है, तो बट ऐसा कुछ नहीं होता है, प्लेट की मूवमेंट्स होती, खाने वाली प्लेट नहीं बट अर्थ की भी कुछ ऐसी लंबी लंबी प्लेट्स होती हैं, उसके मूवमेंट्स की वजह से होता है। एंशिएंट टाइम्स में people did not know the true cause of earthquake. पुराने ज़माने में लोगों को अर्थक्वेक क्यों आता है ये नहीं पता था। Their ideas were therefore expressed in mythical stories such as one told by Boojho's grandmother. तो अलग अलग कहानियाँ बना लिया करते थे कि भाई क्यों धरती हिल रही है। Similar myths were prevalent in other parts of the world. इस तरीके के मिथ्स, कहानियाँ बहुत सारे अलग अलग पार्ट्स में दुनिया के फैले हुए हैं कि क्यों ये भूकंप आते हैं। Now we know the tremors are, tremors का मतलब है कोई चीज़ जो हिल रही है। Tremors are caused by the disturbance deep down inside the upper layer of the, inside the upper most layer of the earth called the crust. तो क्रस्ट की जो सबसे ऊपर वाली लेयर है उसमें जो होते हैं वो हिलती है, इसकी वजह से अर्थक्वेक आते हैं। जैसे कि अर्थ होती है, क्रस्ट होता है, मेंटल होता है, आउटर कोर होती है, इनर कोर होती है। तो बेसिकली क्रस्ट में आते हैं earthquake. The outer most layer of the earth is not in one piece, एक पीस में नहीं होती है, बहुत सारी लेयर्स में होती है। इट इज़ फ्रेगमेंटेड, काफ़ी ज़्यादा लेयर्स में टूटी टूटी सी है। Each fragment is called a plate. तो जो इस तरीके से, इस तरीके से, ऐसे ऐसे करके हर फ्रेगमेंट को हम लोग प्लेट बोलते हैं। These plate are in the continual motion, हमेशा ये प्लेट मूव करती रहती हैं, बट एक दूसरे से जब टकराती हैं तो अर्थक्वेक आ सकते हैं। When they brush past each other, मतलब एक दूसरे के ऊपर ऐसे करके निकल के जाती हैं। A plate goes under another due to collision, तो एक दूसरे से टकराती हैं या एक दूसरे से ऐसे करके मूव करती हैं। They cause disturbance in earthquake. जब एक दूसरे से टकराएंगी या एक दूसरे से बिल्कुल सट के निकलेंगी तो कुछ डिस्टर्बेंस तो होंगी, वैसे तो ये मूव करती रहती है, बट कई बार एक प्लेट दूसरे प्लेट के रास्ते में आ जाती है तो कुछ प्रॉब्लम्स क्रिएट हो जाती हैं। It is this disturbance that shows up as an earthquake on the surface of the earth. तो ये डिस्टर्बेंस जो है ये सरफेस, अर्थ के सरफेस पे क्या है, कोलाइड हो रही है, मतलब दो प्लेट्स जो हैं टकरा गई, ब्रशिंग पास मतलब एक प्लेट ऐसे करके थी और एक प्लेट ऐसे एक दूसरे से घिसट के निकल गई। तो अर्थ की ये जो मूवमेंट्स होती हैं इसकी वजह से अर्थक्वेक आ जाते हैं। इस scientist know so much about earthquakes तो वो प्रिडिक्ट क्यों नहीं कर पाते हैं? तो although we know for sure what causes earthquake, हमें पता है पूरी अच्छे से कि अर्थक्वेक किस वजह से आता है। It is not yet possible to predict when and where the next earthquake might occur. But हम इतना अच्छे से इन प्लेट के मूवमेंट्स को ना मैं, अ, नहीं स्टडी कर पाए हैं कि हम लोगों को समझ में आ जाए कि भाई कहाँ पर और नेक्स्ट जो अर्थक्वेक है वो कहाँ पर होगा, इतना भी हम लोग अच्छे से अभी प्रेडिक्ट नहीं कर पाए हैं।
I read somewhere that underground explosion also cause tremors. तो अंडरग्राउंड अगर धरती के अंदर कुछ एटम बॉम्ब या फिर बॉम्ब वगैरह की टेस्टिंग होती है, फिर खानों खदानें वगैरह उड़ाई जाती हैं, तो उसकी वजह से भी अर्थक्वेक आ जाते हैं, ये भी पॉसिबल है, बट वो ज़्यादा भयंकर इतने नहीं होते हैं। Tremors on the earth can also caused with the volcano eruption, जैसे कि वोल्केनो फट जाता है, है ना, समुद्र में वोल्केनोज होते हैं या फिर धरती पर भी होते हैं, उस जब वो फटता है उसकी वजह से भी अर्थक्वेक आ सकते हैं। और अब meteor hits the earth. Meteor क्या होते हैं, बहुत ही बड़े बड़े, मतलब आप समझो कि पत्थर, मिट्टी, कंकड़, इन सब के बने बने हुए एक चीज़ होती है जो कि आउटर स्पेस में होती है, बट कई बार वो अर्थ पे एंटर कर जाती है, जिसकी वजह से कहते हैं ना कि डायनासोर्स ख़त्म हुए थे मिटियोर के टकराने की वजह से। तो अगर कोई छोटा मिटियोर टकराता है तो उसकी वजह से अर्थक्वेक भी आ सकता है, बहुत बड़ा टकराएगा तो अर्थ ख़त्म ही हो सकती है। तो अंडरग्राउंड जो न्यूक्लियर एक्सप्लोजन होते हैं इसकी वजह से भी अर्थक्वेक आते हैं। तो देखो ये अर्थक्वेक के कॉजेज़ हैं, आप लोग को याद करना है इनको। तो अर्थक्वेक का एक कॉज क्या है, एक कॉज तो अर्थक्वेक का है वॉल्केनिक इरप्शन, ठीक है, वॉल्केनिक इरप्शन अर्थक्वेक का एक कॉज है, ठीक है। दूसरा कॉज अर्थक्वेक का क्या कह सकते हैं हम कि मिटियोर हिट कर रही है, मिटियोर हिट्स द अर्थ। वैसे सबसे पहला कॉज तो वो प्लेट मूवमेंट्स ही हैं, मिटियोर हिट्स द अर्थ, ठीक है, एक ये भी है। और फिर उसके बाद nuclear explosions underground beneath the earth, nuclear explosions, nuclear explosions beneath the earth, ठीक है। उसके बाद आप लोगों को, और however most earthquake are caused by the movements of earth's plate. तो ज़्यादातर जो अर्थक्वेक आते हैं वो मूवमेंट जो होती है ना अर्थ की प्लेट्स में उसकी वजह से आते हैं, बट कुछ जो है वो माइनिंग में ब्लास्ट वगैरह कर रहे हैं या फिर न्यूक्लियर एक टेस्ट कर रहे हैं या मिटियोर गिर गई या वोल्केनो फट गया, उसकी वजह से भी आ सकते हैं। Since earthquakes are caused by movement of plates, the boundaries of plates are the weak zones where earthquakes are most likely to occur. तो जो मतलब वीक बाउंड्री है, कमज़ोर बाउंड्री है ना अर्थक्वेक, मतलब प्लेट बाउंड्री जो कमज़ोर है, वहाँ पर सबसे ज़्यादा चांसेस होते हैं कि अर्थक्वेक आएंगे। The weak zones are also known as seismic और फॉल्ट जोन्स। तो वीक जोन्स जो होते हैं जिसमें काफ़ी ज़्यादा संभावनाएं होती हैं अर्थक्वेक आने की, उसको हम लोग वीक जोन्स या फिर सिस्मिक फॉल्ट्स कहते हैं। In India the areas most threatened are Kashmir, मतलब सबसे ज़्यादा अर्थक्वेक आने की संभावना है Kashmir, western and central Himalayas, Himalaya वाले रीजन में कश्मीर में, कच्छ जो है, राजस्थान, इंडो गंगेटिक प्लेन और साउथ जो है आ, वो मतलब ज़्यादातर साउथ का एरिया ऐसा है वो काफ़ी स्टेबल है, वहाँ पे बहुत ही ज़्यादा कम चांसेस है अर्थक्वेक आने के, बट कुछ एरियाज़ में आ सकते हैं, बट मैक्सिमम जो पार्ट है साउथ इंडिया का, सदर्न इंडिया का, वहाँ पे अर्थक्वेक आने के चांसेस बहुत कम हैं। तो the power of an earthquake is expressed in the terms of magnitude on a scale called Richter scale. तो ये चीज़ ना, दिस इज़ इम्पॉर्टेंट, ये चीज़ ना आप लोग याद रखो कि जो रिक्टर स्केल होता है, रिक्टर, ठीक है, Richter scale, power of earthquake is expressed in terms of magnitude on a scale. एक स्केल होता है जिसको हम रिक्टर स्केल कहते हैं, उसमें हम लोग कहते हैं अगर जैसे कि टू मैग्नीट्यूड का है तो हल्का है, फाइव मैग्नीट्यूड या उससे ऊपर का होता है तो वो काफ़ी डिवास्टेटिंग हो सकता है, काफ़ी नुकसान पहुंचा सकता है।
है ना। तो, अ, really destructive earthquake have magnitude higher than 7, जो 7 से ऊपर है वो तो बहुत ही ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव होते हैं रिक्टर स्केल पे। Both Bhuj and Kashmir earthquakes had magnitude greater than 7.5, तो 7.5 से ज़्यादा का मैग्नीट्यूड का जो भुज में आया था और कश्मीर में आया था, तभी वो बहुत ज़्यादा तबाही मचाई थी उसने। अब देखो यहाँ पे आगे है tremors produce wave on the surface of the earth. जो ट्रेमर्स जो मतलब हिलता है उससे क्या होती हैं, अर्थ पर वेव्स बनती हैं। These are called seismic waves, इनको हम लोग सिस्मिक वेव्स कहते हैं। These way, the waves are recorded by instrument called seismograph. तो ये जो वेव होती हैं ये सिस्मोग्राफ, uh, में डिटेक्ट हो जाती हैं। The instrument is simply a vibrating rod, एक वाइब्रेट करने वाली रॉड होती है या फिर एक पेंडुलम होता है, which start vibrating when tremors occur. तो ये जो, अ, एक तरीके की देखो वाइब्रेटिंग रॉड होती है, जब यहाँ पे वाइब्रेशन हो रही है तो ये हिलना शुरू कर देता है। अब pen is attach to the vibrating system, एक पेन टाइप का वाइब्रेटिंग सिस्टम से अटैच कर देते हैं। The pen records the seismic waves on a paper which moves under it. तो मतलब वेव्स जो होती हैं पेन से वो रिकॉर्ड हो रही होती है जो उस पे-, इस पे पेपर बना हुआ होता है। बाय स्टडिंग इन वेव्स को स्टडी करके जो बता देते हैं कि किस तरीके से साइंटिस्ट कहाँ पर डिस्ट्रक्शन होगा और कितना उसका पावर है डिस्ट्रक्शन का। टिपिकल सिस्मोग्राफ इसमें इस तरीके से इसमें रिकॉर्डिंग चल रही होती है। मैप ऑफ अर्थक्वेक, तो अर्थक्वेक के जो है वो अर्थ के अंदर जनरेट होता है और फिर इसका देखो ये चीज़ भी ना बड़ी इंपॉर्टेंट है, जो डायग्राम है ना, इस डायग्राम से बड़े क्वेश्चन आ सकते हैं कि अर्थक्वेक जहाँ पर बनता है अर्थ के अंदर, ठीक है, अर्थ की क्रस्ट में, ज़मीन के अंदर जहाँ पर अर्थक्वेक जनरेट होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, उसको हम लोग फोकस कहते हैं, ठीक है। अर्थक्वेक क्रस्ट के, अर्थ क्रस्ट के अंदर जहाँ पर अर्थक्वेक जनरेट हो रहा होता है उसको हम लोग कहते हैं कि ये फोकस है। और इस फोकस से जो बिल्कुल अर्थ की लेयर है यहाँ पर जब आके टकराता है ना जिस जगह पर अर्थ के ऊपर, मतलब देखो अर्थ के नीचे बहुत ज़्यादा लेयर्स हैं, जिस पॉइंट से स्टार्ट होता है अर्थक्वेक अर्थ के अंदर क्रस्ट के अंदर, उसको हम फोकस कहते हैं। और अर्थ सरफेस से, अर्थ के सरफेस से जिस पॉइंट पे आकर के अर्थक्वेक टकराता है ना, उस पॉइंट को हम लोग एपी सेंटर कहते हैं। ये एमसीक्यू में पूछे जाने वाला पॉइंट है, आप लोगों को याद रखना है इसको कि जो अर्थ के सरफेस पर जिस पॉइंट पर आकर के टकराता है अर्थक्वेक उसको हम एपी सेंटर कहते हैं। और सीस्मिक वेव्स होती हैं, ये जो वेव्स ट्रैवल कर रही होती है ना अर्थक्वेक वेव्स, इसको हम लोग सिस्मिक वेव्स कहते हैं। तो like many other scales in science, ठीक है, रिक्टर स्केल ये भी सीधा सीधा नहीं होता है। This means earthquake of magnitude 6 does not have one and half times the destructive energy of earthquake of magnitude 4। In fact an increase in 2 in magnitude means 100 times more destructive. मतलब अगर 4 का है, ठीक है, और अर्थ, अ, रिक्टर स्केल पे 6 का है, मतलब 4 से अगर 6 पर रिक्टर स्केल पे पहुंच गए ना, तो जो अर्थक्वेक की इंटेंसिटी है वो हंड्रेड, सॉरी, थाउजेंड टाइम्स तक बढ़ जाएगी। ऐसा नहीं है कि अर्थक्वेक 5 है तो 6 है, उनमें अंतर नहीं है, 4 और 6 में ही बहुत ज़्यादा अंतर होता है। तो 7 से 7.5 में भी हज़ार, मतलब आप सो-, सोचो कि 500 गुना तक का अंतर इसमें भी आ जाएगा। Therefore, earthquake of magnitude 6 has 1000 times more destructive than the earthquake of magnitude 4. तो 4 से अगर आप लोग मैग्नीट्यूड 6 पर पहुंचेंगे तो वो 1000 टाइम्स ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव होगा।
प्रोटेक्शन अगेंस्ट अर्थक्वेक, अब हमने अर्थक्वेक के बारे में देख लिया, अब हम अर्थक्वेक से खुद को बचा कैसे सकते हैं ये देखना है। We know that earlier time से ही, अर्लियर पेजेस में भी हमने पढ़ा था कि अर्थक्वेक को प्रेडिक्ट नहीं किया जा सकता, तो हम बहुत ज़्यादा हाईली डिस्ट्रक्टिव होता है, इसलिए उसके इम्पैक्ट हम लोगों को कुछ प्रिकॉशन लेने पड़ते हैं, लेने चाहिए खुद को बचाने के लिए। People living in seismic zone, seismic zone जहाँ पे अर्थक्वेक आने की ज़्यादा संभावनाएँ हैं, जहाँ पर काफ़ी ज़्यादा आता है, उनको स्पेशली प्रिपेयर रहना पड़ता है। फर्स्ट ऑल बिल्डिंग्स इस जोन में इस तरीके से डिज़ाइन होनी चाहिए कि वो बहुत मेजर ट्रेमर्स को झेल सके। जैसे कि जापान में बहुत ज़्यादा अर्थक्वेक आते हैं तो वहाँ की बिल्डिंग को इस तरीके से बनाया गया है ताकि अर्थक्वेक बहुत ज़्यादा आ भी जाए तो भी उनकी बिल्डिंग्स को ज़्यादा नुकसान ना पहुँचे। More building technology can make it possible. Modern sorry modern building technology, जो आजकल बिल्डिंग की टेक्नोलॉजी आ गई है घर वर बनाने की, उस टेक्नोलॉजी से हम लोग अपने घरों को अर्थक्वेक सेफ बना सकते हैं। It is advisable to make the structure simple so that it is quake safe. Quake safe earth, quake, quake मतलब होता है हिलना, है ना, तो इस तरीके से स्ट्रक्चर होना चाहिए कि वो अर्थक्वेक सेफ हो। Consult qualified architects and structural engineers, तो घर बनाने से पहले इंजीनियर्स और आर्किटेक्ट्स को हम लोगों को कंसल्ट करना चाहिए। In highly seismic areas the use of mud और timber is better than using heavy construction material. Keep roof as light as possible, in case the structure fall the damage will not be heavy. तो जो बहुत ही हाईली सिस्मिक एरियाज होते हैं, जहाँ पे बहुत ही ज़्यादा फ्रीक्वेंट, बहुत ज़्यादा ज़्यादा भूकंप आते हैं, बहुत ज़्यादा इंटेंसिटी के आते हैं, तो वहाँ पे जो घर होते हैं ना, उनको मतलब मिट्टी से या फिर लकड़ियों का ही घर वो होना चाहिए, और जो छत होनी चाहिए वो बहुत ज़्यादा भारी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि वो बहुत बहुत ज़्यादा भयंकर एरिया है जहाँ पे बहुत भूकंप आता है, तो वहाँ पे काफ़ी गत्ते टाइप के जो शीट्स होती है ना, जापान में पहले ऐसे ही घर बनाए जाते थे ताकि वो डैमेज से बच सकें। It is better if the cupboards, cupboards and shelves are fixed to the wall so that they do not fall easy. तो कबर्ड्स वगैरह जो हैं वो अच्छे से चिपकी हुई हो ताकि वो गिरे ना। एक बार, अ, यहाँ पर उत्तराखंड में बहुत ज़्यादा, अ, मतलब बहुत ज़्यादा नहीं था, बहुत ही हल्का ट्रेमर था, तो मैं बैठी हुई थी तो मेरे को ऐसा लगा था जैसे कि मेरे साइड में सेफ ना हिल रही है, धीरे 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 हिल रही है, इस टाइप की फीलिंग आ रही थी। तो आगे देखते हैं, be careful where you hang wall clocks वगैरह जो है, इस तरीके से आप लोग देखें कि वो किसी के सर पे ना गिर जाए। कुछ बिल्डिंग्स जो है उसमें आग भी लग सकती है, ये भी मतलब इंपॉर्टेंट है कि अर्थक्वेक की वजह से कई बार आग भी लग जाती है, इसलिए बिल्डिंग्स में fire fighting equipments, fire extinguishers जिससे फायर बुझाई जा सके, वो इक्विपमेंट्स भी बिल्डिंग्स में अवेलेबल होने चाहिए। और क्या क्या होना चाहिए? Central building research institute Roorkee has developed know how to measure quake resistance houses. किस तरीके से क्वैक अर्थक्वेक से बचने वाले हाउसेस बनने चाहिए, ये जो सेंट्रल बिल्डिंग रिसर्च इंस्टीट्यूट जो कि रुड़की में है उसने कुछ गाइडलाइंस बनाई हैं। तो क्या करना चाहिए अगर अर्थक्वेक आ जाता है तो, और क्या नहीं करना चाहिए। If you are at home, अगर आप घर में हैं तो क्या करना चाहिए। Take shelter under a table and stay there till the shaking stops. तो एक टेबल, एक भारी सी टेबल के नीचे आप लोग घुस जाएँ ताकि अगर ऊपर से कोई सामान गिरे तो वो आपके सर पे ना गिरे। स्टे अवे ऊंची ऊंची बिल्डिंग से या फिर भारी ऑब्जेक्ट से, भारी चीज़ों से आप दूर रहें। If you are in bed do not get up, protect your head with a pillow. आप बेड पे हैं तो उठे ना और अपना सर बचा लें अपने तकिए से। अगर आप बाहर हैं तो Find a clear spot away from building trees and overhead power lines drop to the ground. तो आप बिल्कुल ग्राउंड पे झुक करके बैठ जाएं और ऐसे जहाँ पे बड़े पेड़ हों, बिल्डिंग्स हो, उसके आसपास ना जाएं, बिल्कुल ओपन एरिया में चले जाएं अगर बाहर है तो। अगर आप कार में हैं तो बाहर ना निकलें और ड्राइवर से कहें कि किसी साफ स्पॉट पर जा कर के जहाँ पे बड़े पेड़ या बिल्डिंग्स ना हो और वहाँ पर स्टॉप कर दें, मतलब कार को ले जा करके रोक दें। तो इस तरीके से आप लोग खुद को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। तो ये चैप्टर हमारा हो गया कंप्लीट। अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए और फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करिए। Thank you.